Hey everyone, welcome to my yet another video. वैसे तो आपको एक सच बात बताऊँ, मेरा मूड कल रात से बहुत ज़्यादा ख़राब था, फ्रस्ट्रेटेड था। सिर्फ और सिर्फ यही टेंशन ले लेके कि यार टाइम इतना कम है, सिलेबस इतना ज़्यादा है। और तभी मैंने अपने इस फ्रेश मूड में एक फ्रेश माइंड के साथ एक नई शुरुआत करने की सोची। मैंने सोचा क्यों ना एक दूसरी ट्रिक अपनाई जाए, क्योंकि सिलेबस इतना ज़्यादा वास्ट है, राइटर्स इतने सारे हैं, हर एक यूनिट में अप्रॉक्स फिफ्टी टू हंड्रेड राइटर्स है ही। और ऑल ओवर अगर मैं बात करूँ तो थाउजेंड्स ऑफ राइटर्स हमें पढ़ने हैं, कवर करने हैं, और उनके पता नहीं कितने सारे वर्क्स हैं, टेन ट्वेंटी वर्क्स के बारे में पढ़ना है, और इतने कम टाइम में दैट इम्पॉसिबल। तभी मैंने सोचा कि मैं अब कॉपी की बजाय एक पेपर्स में, मैंने एक पेपर का बंडल ख़रीद के लेके आई थी जो कि मेरे पास पड़ा हुआ था पहले से, तो अब मैं उन पेजेस में नोट्स बनाऊंगी और जो भी पहले सिर्फ और सिर्फ इम्पॉर्टेंट राइटर्स को ही कवर करूँगी। जैसे कि अगर मेरे पास एज ऑफ चौसर है तो मैं रेदर देन सारे राइटर्स को कवर करने की बजाय सिर्फ और सिर्फ जो दो तीन इम्पॉर्टेंट राइटर्स है, जैसे कि चौसर हो गया या जॉन वाइक्लिप्स हो गए, बस जिनसे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्योंकि पता है अब हार्डवर्क से काम नहीं चलेगा, मुझे अपना दिमाग यूज़ करना ही पड़ेगा। टाइम इतना कम है और नोट्स बनाने में, हर एक एज को कवर करने में, इतने सारे राइटर्स को कवर करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और ये प्रोसेस बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग भी है। और इसके बाद सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या आती है, जब हम नोट्स बनाते हैं, मैं सारे जब नोट्स बना लेती हूँ तब मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि अभी भी मैंने कुछ सारे पॉइंट्स छोड़ दिए हैं। और अगर यूट्यूब पर अगर मैं लेक्चर्स की बात करूँ तो यूट्यूब पर जो भी लेक्चर्स मिलते हैं कहीं ना कहीं वो इनकम्प्लीट ही लगते हैं मुझे। तो इसलिए मैंने डिसाइड किया है कि अब मैं सिर्फ़ और सिर्फ दो चीज़ों को ही इम्पॉर्टेंस दूंगी। सबसे पहले मैं जिस राइटर के बारे में पढ़ने जा रही हूँ उसकी एक शॉर्ट समरी देख लूँगी टेन टू फिफ्टीन मिनट्स की, कि उसके इम्पॉर्टेंट और मेजर वर्क्स क्या रहे हैं, क्या रोल रहा है उसका और उसके थीम, राइटिंग स्टाइल के बारे में। एंड देन उसके बाद मैं अपनी बुक जो कि मेरे पास ऑलरेडी है विलियम जे लॉन्ग की englishliterature, उससे मैं इम्पॉर्टेंट उसके राइटिंग्स के बारे में पढ़ूंगी। दैट्स इट. क्योंकि पता है पहले मैं क्या करती थी, पहले मैं एक एक घंटे के ऑडियो लेक्चर सुना करती थी जिसमें बहुत ज़्यादा टाइम खर्च हो जाता था मेरा। तो इसीलिए मैंने अब पूरा ये इतनी टेंशन के बाद मैं इसी कंक्लूजन पे आई हूँ कि मुझे बुक से पढ़ना है और एक कोई एक सिंगल वीडियो देखनी है रेदर देन कि मैं पाँच पाँच छः छः वीडियो देख रही हूँ एक ही टॉपिक पे।
और हर एक टॉपिक के ऊपर, हर एक राइटर के ऊपर मैंने अब एक लिमिटेशन लगा दी है कि इस राइटर को सिर्फ मुझे सिर्फ एक घंटा देना है, दो घंटा देना है, कितना देना है। इसी के साथ ही आज मैंने the age of revival complete कर ली है। सिर्फ और सिर्फ उसका बैकग्राउंड, बेसिक बैकग्राउंड मैंने कंप्लीट किया था। और उसके बाद जब मैंने देखा कि प्रीवियसली इसमें से कैसे टॉपिक्स पूछे जा रहे हैं, तब मुझे पता चला कि एज ऑफ रिवाइवल से बहुत कम क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो you know previous year question paper से काफ़ी ज़्यादा आइडिया मिल जाता है। So that's it for today. मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे।